मेरी प्यारी बैनों सबसे पहले तो आपका बहुत-बहुत स्वागत इस सबहा में आप बहुत समय से मेरा इंतजार कर रही है धूप भी है आज इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद मेरे भाईयों आपका भी स्वागत श्री हरीज रावज जी जिनके विवेक और अनुभव से मैं रोज-रोज कुछ ना कुछ सीखती हूँ उनका यहां इस सबह में बहुत-बहुत स्वागत श्री अश्पाल आरिया जी श्री दिविंदर यादव जी श्री सुमित फृदेश जी श्री महेश शर्मा जी दिपिका पांडे जी सतीज नैनवाल जी राहुल जिनवाल जी सरिता जी अन्य कॉंग्रेस पार्टी के नेता जो मंच पे बैठे हैं जो कारिकरतागर यहां आए हैं और सरिता जी और लड़की हूँ लड़ सकती हूँ नारे का प्रतीक श्रीमती लीला जी आपका भी इस सभा में बहुत बहुत स्वागत आप से मिलके बहुत गर्व हुआ पता चला की मेरी उत्रा खंडी बेहने कितनी मजबूत हैं कितनी निडल हैं शेह से जिसने सामना किया है वो जीवन के सारे संघर्षों से शक्ती से सामना करेगी तो देखिए रावजी ने इंद्रा जी के बारे में बात की मेरी दादी जी के बारे में मेरी दादी जी का उत्रा खंड के साथ एक बहुत गहरा रिष्टा था मैं छोटी थी तो कई बार देहरा दून लाई थी मुझे आनंद माई मा के आश्रम में आनंद माई माई जी से मिलने हमेशा समझाती थी कि यहां की जो प्रकृती है यहां के जो सुंदर हिमाले की पहाड है इनका क्या माईना है किस तरह से इनको बचा के रखना है किस तरह से जो यहां के लोग है यहां पे जीते हैं क्या उनके संगर्ष है वे हमेशा अपने रिदे में आपका विकास रखती थी इसी तरह से आपको यहाँ हलद्वानी में अपनी ही इंद्राजी मिली इंद्राहिर देश जी उन्होंने भी दिन रात आपके लिए काम किया मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि अभी मैं यहाँ उत्राखंड के मुख्यमंत्री जी की विधानसभा से आई हूँ खतीमा से और मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि यहाँ की सडकें यहाँ का विकास कहीं बढ़कर है वहाँ से जबकि आपकी जो विधायत रही कही सालों से वे विपक्ष की नेता थी उन्होंने पूरी कोशिश की कि जहां जहां भी आपका विकास हो पाए आप आगे बढ़ पाए उसके लिए वो प्रयास करें दिन रात महनत की आपकी लिए इसलिए आप भी उनको अपने रिदे में रखते हैं आज उन्ही के बेटे यहां से चुनाव लड़ रहे हैं हमें गर्व है कि उन्हें भी वही आदर्श हैं वही चाहत हैं आपके लिए दिन रात काम करने की जो उनकी माता जी के लिदे में थी अब देखिए मैं यहां आपके सामने इसलिए आई हूँ कि चुनाव के बारे में कुछ बाते मैं आपसे करो चुनाव आ गया है आपने देखा है कि बहुत सारे ऐसे मंच लगे हैं बहुत सारी मीटिंग होती हैं बहुत सारे बड़े बड़े नेता आते हैं यहां बड़ी बड़ी घोशनाएं करते हैं बड़ी बड़ी बाते करते हैं लेकिन आपकी एक असलियत है। उस असलियत को कोई नेता नहीं जानता, उस असलियत को आप सबसे अच्छी तरह जानते हैं, उस असलियत का एसास आपको है, जिन परिस्थितियों में आप जी रहे हैं, वो आप से बढ़कर कोई नहीं जानता है, मेरी बेहने जानती हैं कि कितना संघर्ष करना पड़ रहा है मेरी बेहने जानती हैं कि समाज का सारा बोज महंगाई का बोज, बेरोज़गारी का बोज जो किसानों की समस्या हैं उनका बोज कौन उठाता है? मेरी बेहने उठाती है दिन रात खेती में काम करती है घर आकर ग्रियास्त है तो घर भी समालती है बच्चों की परवरिश को देखती है अपने पती के साथ मेहनत करके अपने बच्चों की शिक्षा के लिए पैसे इकठा करती है चाहती हैं कि अपने बच्चों का भविश्य मजबूत बने उजवल बने इसी तरह से जो मेरे किसान भाई है वो खुद जानते हैं कि पिछने पाच सालों में क्या-क्या संगर्श देखे हैं यहां उत्तर प्रदेश से लगा इलाका है सामने आगे उत्तर प्रदेश है वहां क किसानों ने यहां के किसानों ने हर्याना के किसानों ने पंजाब के किसानों ने अंदोलन क्यों किया इतना संगर्श क्यों किया एक साल के लिए इतने किसान शहीद क्यों हुए अटल क्यों रहे अटिक क्यों रहे क्योंकि वो जानते थे कि सरकार की नीतियां क्या हैं वो सम कर ये किसान कानून लागू हुए, वो जानते थे कि इस सरकार की नियत क्या है, इसी तरह से यहां के नौजवान, हाथ उठाईए कितने नौजवान हैं यहां, अच्छा हाथ नीचे करिए, अब मुझे बताईए कि आप में से कितने ऐसे नौजवान हैं जिनको पिछले पाथ सानों में सरकारी नौकरी मिली है, मिली है, सुनाई नहीं दे रहा, नहीं मिली ना, एक भी ऐसा नौजवान है जो इस पूरे हजारों लोगों के बीच में से खड़ा होके मुझे बता सकता है, एक भी ऐसा नौजवान है जिसे रोजगार मिला, नहीं मिला ना, क्यों नहीं म क्या कहा रावत जी ने अभी हजारों खाली पद है हजारों बेरोजगार नव्युवक है तो बताइए पद खाली क्यों है पाथ सालों में आपकी सरकार थी आपने एक भी पद नहीं भरा आपने एक भी रोजगार नहीं दिलवाया यहां पहाड है नदिया है इतनी सुंदर प बोनाए आपने रोजगार के लिए, कोई बताता अ, कोई नहीं बताएगा आपको, भाजप्पा का एक एक इक अइक नैता ऐसे मझपरा कर नहीं घोषणाए करेगा, ये बताएगा कि कितने रोजगार ने बनाएंगे पाथ सालों ने, ये कभी नहीं कहेंगे कि कितने बनाएं क्योंकि कह नहीं सकते क्योंकि बनाएं नहीं चाहे किसानों के लिए उन्होंने जो किया उससे आपकी मुश्किले बढ़ी बेरोजगारी बढ़ी आप सोच सकते हैं मुझे ताज़ब होता है कि उत्रा खंड में बेरोजगारी पूरे देश में सबसे जादा उत्राखंड में है अरे उत्राखंड में इतना हुनर है तमाम उत्राखंडी नव्यवक, महिला, पुरुष दिल्ली में काम करते हैं मैं देखती हूं कितना हुनर है उन में पलायन क्यों हो रहा है यहां के गाओं खाली-खाली क्यों पढ़ेंग हैं? आपको बाहर जाके रोजगार क्यों डूनना पढ़ रहा है? क्योंकि आपके सरकार आपको रोजगार का मुशाइध यहां अपने प्रदेश में नहीं देती. तो आप किसानों को देखिए, नौजवानों को देखिए महिलाओं को देखिए सब की संकटे बर रही है पाथ सालों में किसी का संघर्ष कम नहीं हुआ महिंगाई की बात करते हैं आपको कैसे कैसे गोशनाई की थी चुनाओं से पहले कि कैसे महिंगाई नीचे आएगी कम होगी आज क्या परिस्थिती है आप पताईए आपको एक गयास सिलिंडर के लिए कितना देना पड़ता है यहां तो फिर भी हजार रुपे में आपको मिल जाएगा पहाडों में जाके देखिए जब तक ट्रांसपोर्ट होता है तो दोजार रुपे में नहीं मिल रहा है पेट्रोल डीजल के दाम हर चीज के दाम बढ़ गए है सिर्फ गेहूं और गन्ना और धान का दाम नहीं बढ़ा वो दाम आपको नहीं मिलेगा तो सरकार कर क्या रही है यहां प्रदेश की सरकार केंद्र की सरकार दोनों सरकारे है डबल इंजिन को बताया था आपको डबल इंजिन की सरकार है बड़ी तेजी से बहुत रफ्तार से विकासा है क्या आया क्या आया कुछ नहीं आया जबकि सब कुछ आ सकता था तो गड़बर है न कुछ, क्या गड़बर है, गड़बर ये है कि सरकार की नियत खोटी है, सरकार की नीतियां इस प्रदेश के वासियों के लिए नहीं बन रही है, अगर सरकार की नीतियां आपके लिए बनती, तो इतने मौके बनते परियतन के लिए, आपके व्यापार के लिए इतने मौके बनते, इतने रोजगार बनते, खाली पद भरे जाते, लेकिन नियत ही नहीं थी ना, नियत क्या थी और क्या है, नियत यही है, कि जो बड़े बड़े उद्योग पती है, चाहे वो प्रदान मंत गुत्री जी के मित्रों बडए बड़े उद्योग पतियों चल रही है यह सरकारें। इन सरकारों में खरीबों की कोई सुन्वाई नहीं है। इसलिए प्रती चली जा रही है। इसलिए आप रोजी रोटी कमा नहीं पा रहे हैं लेकिन उनके उद्योग पती में इत्र हर रोज हजारों करोर रुपे में कमा रहे हैं किसान कानून क्या थे आखिर किसान कानून यही थे कि मेहनत करेगा किसान खून बहाएगा किसान पसीना बहाएगा किसान अगर इनकी नियत साफ होती तो चुनाव के समय आपको बताते कि हमने ऐसे ऐसे काम किया आपके लिए हम ऐसा ऐसा करना चाहते हैं ये नहीं होता कि चुनाव के समय फिजूल के मुड़े उठाते जिसे आपके जजबात उगलते जिसका इस्तमाल वो करते हैं जब आपके सामने आके सामप्रदाइक बाते करते हैं जातिवात की बाते करते हैं तो समझ लीजिए आप में बहुत विवेक है हमसे ज़्यादा विवेक आप में है समझ लीजिए क्या हो रहा है आख बंद कर पर वोट मत दीजिए समझ लीजिए कि जो नेता ऐसा कर रहा है जो रारजनी तिकदल ऐसा कर रही है वो सिर्फ और सिर्फ अपने विकास के बारे में सोच रही है वो सिर्फ वो नेता ये सोच रहा है कि मैं सत्ता में कैसे रहूंगा मैं लोगों के जजबातों का इस्तमाल करूंगा कि आप समझें कि आपको अभी एक ऐसी सरकार की जरूरत है जो आपके लिए काम करें आपके बच्चों का भविश्य मजबूत बनाएं जो घोशनाएं ऐसी करें जो रख पाएं जिसका अनुभव है सरकार चलाने का अनुभव है कैसी सरकार है यह पाथ सालों में तीन-तीन मु लुकियमंत्रि बदलते हैं कैसी सरकार है सरकार चलाने का आनुभा भी नहीं है इसलिए बार बार बदलाव ला रहे हैं तो कॉंग्रेस पार्टी क्या कह रही है हम आपके लिए काम करना चाहते हैं आपकी सेवा के लिए हम प्रतिबद हैं हम यहां की का विकास करना चाहते हैं, कि किसानों को गेहु उधान का सही दाम मिलना चाहिए, हम कह रहे हैं कि यहां की महिलाओं का विकास होना चाहिए, हमारा जो घोशना पत्र है, इसमें हमने कई चीजें लिखवाई हैं, यह हमने खोकले वादे नहीं लिखे हैं, हमने वही पहली बात क्या है? कि हम आपकी प्राकृति और आपकी परंपराओं की रक्षा करेंगे. चार लाख रोजगार दिल्वाएंगे. कैसे दिल्वाएंगे? जो खाली पद है सबसे पहले उनको भरेंगे. फिर हम एक परियतन पुलिस बनाएंगे. जो खास, जिसमें खास नए-नए रोजगार बनेंगे फिर हम आपको मदद करेंगे, आपकी सहायता करेंगे कि आप चोटे-चोटे यूने चोटे-चोटे रोजगार आप शुरू करना चाहते हैं उसके लिए हम आपको सपोर्ट करेंगे जिस तरह से सरकार ने चोटे वियापारियों को, दुकानदारों को इतनी मुश्किल में डाल दिया है, पहले नोट बन दी, फिर जी-एस्टी, फिर लॉकडाउन बिगेर किसी मदद के, हम जानते हैं, समझते हैं हम कह रहें कि हम आपकी मदद करेंगे आपने देखा कि करोना में क्या हुआ जूट पे जूट बोला गया यहां तक कि जो टेस्टिंग है, उसके बारे में जूट बोला गया आपको स्वास सुविधाय नहीं मिली कितनी बुरी संकट आई, सरकार ने आपकी मदद नहीं की इसलिए हम चाहते हैं कि गाओं गाओं में स्वास की सुविधाय पहुँचें इसके लिए हम ड्रोन का इस्तमाल करेंगे, नई नई तक्नीक का इस्तमाल करेंगे ताकि गाओं गाओं में ही स्वास सुविधाय दवाईयां सब कुछ मिले और आपको संघर्ष नहीं करना पड़े कहीं पहुंचने के लिए जब आप बिमार हो गैस की सिलिंडर की मैंने बात की थी हम आपको कह रहे हैं ये प्रतिग्या कर रहे हैं कि गैस के सिलिंडर का दाम हम पात सौ रुपे पर सिलिंडर से ज़्यादा अधिक हम होने नहीं देंगे हम उसको सबसिडाइज करेंगे जो जब बढ़ेगा उसको सबसिडाइज करेंगे देखिए पिछले सालों में बहुत संघर्ष करना पड़ा है पबलिक को इसलिए जिन परिवारों को सबसे ज़ादा संकट हुआ जो सबसे गरीब हैं सबसे पिछड़े हैं उन पाँच लाग परिवारों के लिए हमने ये तै कि सालाना चालिस हजार रुपे उनको सरकार देगी मेरी बेहने आपके लिए पुलिस विभाग में चालिस प्रतिशत पद और रक्षित किये जाएंगे सरकारी बसों में आपके लियात्रा फ्री में होगी आपके प्रदेश ने हमेशा इस देश के लिए अपनी जान दी आपके यहां के बहुत लोग बहुत सेनिकों ने हमारी सुरक्षा की देश की सुरक्षा की बहुत शहीद भी हुए पूर्व सेनिकों के लिए उनके आदर के लिए हमें पूर्व सेनिक कल्यान बौड का गठन करेंगे इसके साथ साथ उनके कल्यान के कारिक्रम, उनके बच्चों की शिक्षा, उनके पेंशन, उनके निकास के लिए योजनाय बनाई जाएंगा इस तरह से हम आपके प्रदेश का विकास करना चाहते हैं हम चाहते हैं कि आपका भविश्य मजबूत बने जो यहां के प्रत्याशी हैं, सुमित रिदेश जी, महेश शर्मा जी, यस्पाल आरिया जी, हरीश वावत जी जो यहां की सारी विधान सभाओं के प्रत्याशी हैं इन्हें आप अच्ची तरह से जानते हैं यह सब आप ही के लोग हैं और सब आपके लिए संगर्श इनोंने किया है और करते रहेंगे इनको एक बार फिर मौका दीजिए आपके प्रदेश को मजबूत बनाएं आपके भविश्य को मजबूत बनाएं जै हिन जै उत्राखंड जै हिन जै उत्राखंड धन्यवाद धन्यवाद प्रियंका गान्दी जिन्दाबार जिन्दाबार प्रियंका गान्दी जिन्दाबार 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 झालो जीको